आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे क्या पूछ रहा है यहाँ पर, बोल रहा है कि जो Land reptiles होते हैं जो कि वापस चले गए थे वाटर के अंदर और वो इवॉल्व हो गए थे फिश जैसे दिखने वाले रेप्टाइल्स में, और ये सब कुछ 200 मिलियन ईयर्स पहले हुआ है। ये यहाँ पे लिखा हुआ है ना, 200 मिलियन ईयर्स एगो होता है ये mya। और उस तरह के कुछ रेप्टाइल्स का एक एग्जाम्पल यहाँ पर है इन चारों में से एक, वो कौन सा है हमें ये बताना है। तो सबसे पहले ऑप्शन से शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें दिया हुआ है टायरेनोसोरस रेक्स। तो क्या होता है ये, ये सबसे पहली बात तो ये कि ये जो एनिमल है इसको मैं शॉर्ट में टी रेक्स भी बोलती हूँ, ठीक है। तो ये जो है ये सबसे पहले तो इसका साइंटिफिक नेम हमें पता है टायरेनोसोरस रेक्स। अब क्या हुआ, ये one of the biggest carnivorous dinosaurs में से है जो कि आज तक जिए हैं, ठीक है। तो one of the biggest carnivorous, ठीक है, कार्निवोरस डायनासोर है ये। दूसरी चीज़ कि जो एक फुल्ली ग्रोन टीरेक्स था उसकी हाइट मैं लगाऊं तो 20 फीट से भी ज़्यादा थी, यानी कि जिराफ से भी लंबा कह सकते हैं हम, ठीक है। तो अब साइज़ की बात हो गई है, तो यहाँ पे क्या होता है कि मूवीज़ भी अगर हम ले लें तो वो भी अच्छी तरह से नहीं इस डायनासोर के बारे में दिखा पाई हैं आज तक। तो ये मैं कह सकती हूँ कि इनको हम रेप्टाइल्स के अंदर नहीं इंक्लूड करते हैं, ठीक है। रेप्टाइल्स के जैसे इनके अंदर कोई कैरेक्टर्स नहीं है, ना ही ये बर्ड के अंदर इवॉल्व आउट हुए थे। तो ऑप्शन वन हमारा, अ, एलिमिनेट हो जाता है एक तरह से। बट जब मैं आती हूँ सेकंड ऑप्शन पे, तो जो ये टर्म है इक्थियोसॉर्स, इसमें ये जो इक्थियो है इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ही खुद ही इसका मतलब क्या है, फिश जैसा, इसका मतलब फिश लाइक। तो क्या बन गया, फिश लाइक सोर्स, ठीक है। तो इसीलिए जो इक्थियोसॉर्स हैं ये फिश जैसे रेप्टाइल्स थे जो, जो कि इवॉल्व हुए थे 200 मिलियन ईयर्स अगो। अब इनके जो एंसेस्टर्स थे वो कैसे थे, वो Land reptiles थे, ठीक है, लैंड पर रहने वाले रेप्टाइल्स थे इनके एंसेस्टर्स। बट क्या हुआ कि ये वापस से वाटर में चले गए और इवॉल्व हो गए फिश जैसे दिखने वाले रेप्टाइल्स के अंदर, ठीक है।
और जिनमें से सभी के सभी आज की डेट में अभी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो आंसर तो हमारा ऑप्शन सेकंड हो सकता है। थर्ड की जब मैं बात करती हूँ विच इज आर्कियोप्टेरिक्स, तो ये क्या है? ये बेसिकली प्रिमिटिव ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि कुछ ट्रांजिशनल कैरेक्टरिस्टिक्स शो करते थे किनके बीच के, डायनासोर्स और बर्ड्स के बीच के। तो ये कनेक्टिंग लिंक कह सकती हूँ मैं डायनासोर्स और हमारा जो बर्ड होते हैं उनके बीच के कुछ कैरेक्टर्स ये शो करते थे। तो ये फेदर्ड क्रिएचर थे, मतलब इनके पास फेदर्स थे जो कि 150 मिलियन ईयर्स अगो तक जिए हैं और ये बेसिकली कनेक्टिंग लिंक हैं जो कि अभी प्रेजेंट टाइम में तो नहीं पाए जाएँगे, तो इसी वजह से हम इन्हें कहते हैं मिसिंग लिंक्स, ठीक है। तो ये जो आर्कियोप्टेरिक्स है ये मिसिंग लिंक्स हैं रेप्टाइल एंड बर्ड्स के बीच के। तो यहाँ पर तो बर्ड से रिलेटेड था, तो ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता है। देन मैं आती हूँ स्टेगोसॉरस पर। ये बहुत ही यूनिक डायनासोर्स थे जिनके पास जाइंट लीफ जैसी प्लेट थी इनके कमर पर, ठीक है। तो इनके लिए मैं यही कहूँगी कि इनके अंदर स्पेशल चीज़ क्या है कि इनके पास एक बहुत बड़ी प्लेट होती थी ऑन देयर बैक, और इनका जो ब्रेन का साइज था वो बहुत छोटा था, ठीक है, तीन सेंटीमीटर भी नहीं कह सकते हैं हम, ठीक है। और अगर मैं ग्राम में बात करूं तो 75 टू 100 ग्राम का इनका ब्रेन था, दैट्स इट। इसके अलावा इनकी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। तो यहाँ पर हमारा इम्पोर्टेंट ये है कि इक्थियोसॉर्स जो है वो हमारे ऐसे रेप्टाइल्स थे जो पहले Land reptiles थे एंड देन ये वाटर के अंदर चले गए थे वापस, तो ये फिश लाइक हो गए थे। And ichthyo means fish like. So option second is the correct answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।